जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए मैथ का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूँ और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं दोस्तों। तो देखिए पहला प्रश्न आपका दो पर पावर साठ है, तीन पर पावर अड़तालीस, फोर्टी एट, चार पर पावर थर्टी सिक्स, छत्तीस तथा पाँच पर पावर चौबीस है। में से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? तो सिंपल सा प्रश्न दोस्तों, आप लोग पूरा वीडियो वॉच कीजिए। इस तरह का प्रश्न हमेशा एग्जाम में बार बार पूछता है दोस्तों। तो देखिए क्या कीजिए, ये जितना है लिखा हुआ उसको लिख दीजिए। दो पर पावर साठ, फिर क्या है देखिए तीन पर पावर फोर्टी एट अड़तालीस, फिर क्या है चार पर पावर थर्टी सिक्स, ये है छत्तीस, और फिर लिख दीजिए पाँच पर पावर चौबीस, ये लिख दिए दोस्तों। अब साठ, अड़तालीस, छत्तीस का और चौबीस का HCF ले लीजिए, ठीक है। और जब इसका HCF ले लेंगे हम, HCF लेंगे तो कितना आएगा, तो हमारा आ जाएगा आपका बारह आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। इसका HCF ले लेना है। अब HCF जो इसका लिए तो सब में क्या करेंगे, बारह से डिवाइड कर देंगे, भागा दे देंगे दोस्तों, ठीक है। सब में बारह से भागा दे दीजिए। अब अब बारह से भागा दे दीजिएगा तो बारह पचे साठ चला जाएगा। फिर ये बारह से भागा दीजिएगा कट जाएगा, ये कितना कट जाएगा, बारह चौक अड़तालीस, फिर ये बारह से बारह तिया छत्तीस, फिर ये बारह दूनी चौबीस, ठीक है। अब जो है दोस्तों क्या कीजिए, अब यहाँ लिखिए आप दो पर पावर कितना आ गया, ये पांच आ गया दोस्तों। फिर है तीन पर पावर कितना आया, चार आया, और फिर चार पर पावर तीन आया, और पांच पर पावर ये स्क्वायर आ गया दोस्तों। अब इसको हम जब तोड़ेंगे तो दो को पांच बार लिखिएगा तो आपका बत्तीस आएगा, कितना बत्तीस। और तीन को चार बार लिखिएगा, तीन का क्यू सॉरी तीन पर पावर चार है, अगर तीन तीन चार बार लिखेगा तो कितना आ जाएगा, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस और सत्ताईस तीन इक्यासी आ जाएगा दोस्तों, एट्टी वन, ठीक है। उसके बाद चार का पावर क्यू है, अगर जब इसको लिखिएगा तो चौसठ आ जाएगा। उसके बाद पांच का स्क्वायर है तो ये पच्चीस आ जाएगा। अब देखिए इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन है, तो सबसे बड़ी संख्या इक्यासी इक्यासी है दोस्तों, ठीक है। और ये किसका मान था, तो ये इसका मान था दोस्तों, ठीक है, यानी थ्री, थ्री पर पावर फोर्टी एट। तो सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो बी नंबर। सबसे बड़ी संख्या कौन सी आई, तो यहाँ इक्यासी आया, इक्यासी आया दोस्तों। तो सबसे बड़ी संख्या कौन है, तो थ्री पर पावर फोर्टी एट, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर बड़ा संख्या इक्यासी आया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न था, नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। अब देखिए दूसरे नंबर प्रश्न दोस्तों, दूसरा नंबर प्रश्न आपका, 60 आदमी 14 दिन में 280 किलोग्राम चावल का उपभोग करता है, 30 आदमी कितने दिनों में 120 किलोग्राम चावल का उपभोग करेगा? तो देखिए दोस्तों कैसे बनेगा, एक फार्मूला इसका M one H one D one, ठीक है, ये फार्मूला है दोस्तों। बटा में आप लिख दीजिए डब्लू यानी वर्क, उसके बाद फिर लिखिए एम टू एच टू और डी टू, डी टू और बटा में डब्लू कर दीजिए यानी वर्क, ठीक है। एम से मैन हो गया, एच से घंटा और डे से दिन हो गया और डब्लू से वर्क यानी काम हो गया दोस्तों, ठीक है, कुल काम। अब क्या है, 60 आदमी 14 दिन में 280 किलोग्राम चावल खाता है, तो यहाँ लिखिए 60 गुने, अब जो है सो घंटा नहीं दिया है दोस्तों, सिर्फ दिन दिया है, तो कितना 14 दिन में, 14 दिन में और कुल कितना उपभोग करता है, कितना काम करता है, तो उसका वो काम है दोस्तों 280 किलोग्राम चावल जो है सो खाता है, ठीक है, उपभोग करता है। यहाँ वर्क में काम में आ जाएगा 280 किलोग्राम। अब फिर लिखिए M two H two D two बटा डब्लू, तो ये फिर है सेकेंड में क्या है, तो 30 आदमी, 30 आदमी कितने दिन में, तो यहाँ 30 लिखिए और आदमी तो दिया नहीं है तो आप मैन लिख दीजिए, एम टू निकालना है हमको, और 120 किलोग्राम चावल कितने दिनों में उपभोग करेगा, तो 120 किलोग्राम उसको खत्म करना क्या है, 120 किलोग्राम, वही काम है उसका, तो 120 यहाँ लिख दीजिए। अब काट दीजिए दोस्तों, ये काटिए, ये जीरो और ये जीरो, चौदह दूनी अट्ठाईस, ठीक है, और ये काटिए दो तिया छः, और फिर काटिए तीन से दस बार में दोस्तों, फिर काटिए ये जीरो और ये जीरो। अब ये तिरछा गुना होता है दोस्तों, ठीक है, इस तरह से तिरछा गुना होता है। तो एम टू है, तो एम टू बराबर कितना आया, तो 12 दिन दोस्तों, कितना दिन, तो 12 दिन। ये आपका आंसर हो गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या आया, तो बी नंबर आया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए तीसरे नंबर प्रश्न दोस्तों, पहले आप वीडियो को पॉज कीजिए दोस्तों और बनाने की कोशिश कीजिए। देखिए ये प्रश्न आपसे बनता है या नहीं बनता है, मुझे उम्मीद है सारे लोगों से बनना चाहिए दोस्तों। देखिए तीसरा प्रश्न है आपका, एक किसान के पास कुछ तोते तथा कुछ बकरियां हैं, यदि उनके सिरों की कुल संख्या 35 है तथा पैरों की कुल संख्या 90 है, तो तोतों की संख्या कितनी है? देखिए इसके लिए मैं shorttrick लेकर आया दोस्तों, ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। देखिए एक इसका फॉर्मूला है, पैर बटा दो माइनस सिर, बस इतना ही फार्मूला है दोस्तों। ठीक है, इस फार्मूले को याद कर लीजिए, इस तरह का सारा प्रश्न आपका बनेगा। ठीक है, तो पैर की संख्या कितना है, देखिए यदि उनके सिरों की संख्या पैंतीस है और पैरों की संख्या नब्बे है, तो यहां लिखिए नब्बे बटा दो माइनस पैंतीस। अब काट कर दीजिए, इसको काट दीजिए तो ये पैंतालीस बार में कट जाएगा दोस्तों। और इसको जब हम घटा देंगे तो कितना आएगा, इसको घटाएंगे तो पैंतालीस में पैंतीस घटा दीजिए तो हमारा आ गया आंसर, सॉरी अभी आंसर नहीं आया दोस्तों, पैंतालीस में पैंतीस घटा देंगे तो दस आएगा, और दस जो आएगा सो पहला बार इस तरह निकालेंगे तो चार पैर वालों की संख्या आएगा दोस्तों, इसलिए ये संख्या जो आया है सो बकरियों की संख्या आया। क्या आया, बकरियों की संख्या। ठीक है, ये बकरी आया दोस्तों, और जब बकरी आ, आ गया है तो तोतों की संख्या हम निकाल सकते हैं। तो तोतों की संख्या बराबर तोतों की संख्या बराबर क्या करेंगे, सिर में हम, ठीक है, ये सिर जो है, सिर पैंतीस है, उसमें इसको घटा देंगे तो पैंतीस घटाओ दस, तो कितना आ जाएगा दोस्तों, तो ये हमारा पच्चीस आ जाएगा। तो तोतों की संख्या कितना आया, तो पच्चीस, यही आपका आंसर हो गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या हुआ, तो ए नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। इसमें एक चीज का ध्यान रखिएगा, शुरू में जो आएगा वो चार पैर वाले का आएगा, बस इतना ही आपको याद रखना है दोस्तों। उसके बाद सिर में घटा दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा दो पैर वाले का। अब देखिए चौथा नंबर प्रश्न दोस्तों, चौथा नंबर प्रश्न है, राम किसी काम को आठ दिन में करता है, श्याम उसी काम को चौबीस दिन में पूरा करता है। यदि दोनों बारी बारी से काम करें तो काम कितने दिनों में पूरा हो जाएगा। दोस्तों बारी बारी का प्रश्न हमेशा आता है, समय और काम का, ठीक है, हमेशा आता है एग्जाम में। चलिए अब इसको देखते हैं दोस्तों। तो राम आठ दिन में करता है और श्याम चौबीस दिन में करता है। यहाँ आर से राम लिख दीजिए और एस से श्याम लिख दीजिए। राम करता है आठ दिन में और श्याम करता है चौबीस दिन में। अब इसका LCM ले लेंगे, LCM ले लेंगे तो चौबीस आएगा। अब आठ से डिवाइड करेंगे चौबीस में तो आठ दिया चौबीस, और चौबीस से करेंगे तो एक बार में। अब दोनों बारी बारी से करता है तो ये दोनों मिलकर कितना काम किया, तो चार काम। चार काम कितना दिन में, तो दो दिन में। अब क्या करेंगे, कुल काम हमारा चौबीस है और वो करता कितना है, चार है, तो चौबीस में हम चार से डिवाइड कर देंगे, कितना आ जाएगा, छह आएगा दोस्तों। और छह काम, चार काम दो दिन में, चार काम को करने में दो दिन लगता है। अब इस दो से यहाँ पर गुना कर दीजिए तो आ जाएगा आपका बारह दिन दोस्तों।
ये आपका आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ, तो सी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए पांचवा नंबर प्रश्न दोस्तों, पांचवा नंबर प्रश्न है, दस भुजाओं वाले एक बहुभुज के प्रत्येक अंतःकोण का माप क्या होगा। अब दस भुजा दोस्तों, तो क्या है, इसका एक फॉर्मूला है। देखिए प्रत्येक अंतःकोण, प्रत्येक अंतःकोण का योग, कोण का योग बराबर n माइनस टू गुने एक सौ अस्सी, ठीक है, और बटा में ये n आ जाएगा। अब n बराबर क्या होगा, ये भुजा की संख्या, जहां n बराबर भुजा की संख्या। अब क्या करेंगे दोस्तों, 10 माइनस दो, ठीक है, जहां n लिखा हुआ दस भुजा दस लिख देंगे, गुने एक सौ अस्सी। अब क्या कीजिए, बटा में ये दस आ जाएगा n के जगह। अब इसको दस में दो गया आठ गुने एक सौ अस्सी और बटा में दस। अब काट दीजिए, ये जीरो कट गया, ये जीरो कट गया, और अठारह को अठारह से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, एक सौ चौवालीस आ जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो कितना डिग्री का कोण बनेगा, तो कोण का माप क्या होगा, तो एक सौ चौवालीस डिग्री, वन फोर्टी फोर डिग्री। ठीक दोस्तों, ये आपका आंसर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए छठे नंबर प्रश्न दोस्तों, छठा नंबर प्रश्न है आपका, एक सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी नब्बे किलोमीटर घंटा की चाल से जा रही है, इसे एक खंभे को पार करने में समय लगेगा, कितना समय लगेगा। तो देखिए दोस्तों कैसे बनेगा। सो एक रेलगाड़ी है, ठीक है, ये रेलगाड़ी दोस्तों, ठीक है, इसे रेलगाड़ी मान लीजिए। अब एक यहाँ खंभा है, कोई भी खंभा हो, बिजली खंभा हो, कुछ भी खंभा हो दोस्तों, ठीक है, एक खंभा है, तो इसको पार करने में इसको कितना समय लगेगा। तो क्या है, एक सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी, रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है, तो एक सौ मीटर, और नब्बे किलोमीटर घंटा इसकी चाल क्या है, ये लंबाई है दोस्तों, ठीक है, और ये दूरी हो जाएगा, ठीक है, तो दूरी कितना है, तो नब्बे, सॉरी लंबाई इस चाल है दोस्तों, ठीक है, थोड़ा सा मैं मिस्टेक किया, चलिए उसको सुधारता हूं।
इसकी चाल जो है, चाल 90 किलोमीटर प्रति घंटा, किलोमीटर प्रति घंटा। अब इसका एक फार्मूला दोस्त होता है दोस्तों, आपसे निकालने क्या बोला, समय, तो समय बराबर दूरी बटा चाल होता है, ये फार्मूला हो गया दोस्तों। अब दूरी हमारा कितना है, तो जो लंबाई होता है वही दूरी होता है, तो दूरी कितना है तो 100 मीटर, और चाल कितना है 90 किलोमीटर घंटा। तो 90 किलोमीटर घंटा जो है ये मीटर प्रति सेकेंड में होना चाहिए, और मीटर प्रति सेकेंड में बदलने के लिए इसको पाँच बटा अठारह से हम गुना करते हैं, पाँच बटा अठारह से गुना करते हैं दोस्तों, ठीक है। तो इसको यहाँ लिख दीजिए 5 और यहाँ लिख दीजिए 18। अब आप यहीं काट दीजिए इसको या उलट दीजिए, चलिए हम यहीं काट देते हैं, तो अठारह पच्चे नब्बे, ठीक है। अब काटिए 5 से, तो पाँच दूनी दस बीस आ गया, ठीक है। और 5 से काटिएगा पाँच चौके बीस, यानी 4 सेकेंड लगेगा दोस्तों। कितना लगेगा, तो 4 सेकेंड। आइए आपका आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ, तो बी नंबर दोस्तों। दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दे दोस्तों। आप लोग सपोर्ट कीजिए तभी मैं कुछ कर सकूंगा, ठीक है। तो प्लीज आप लोग से रिक्वेस्ट है मेरा, आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें। चलिए कल मिलते हैं, थैंक यू.